बढ़ते आगे, बीजेपी नेता और प्रतेश्टे टिव्यापारे राजेश मसाल ने अमेथी के किसानों के उध्थार का बीड़ा उठाया है किसानों के आए को दोगुना करने के मकसट से काम करही मोधिसकार के इरादों कूरा करने के लिए राजेश मसाला ने अपनी अमेथी की फैक्टरी पर किसानों को शर्बती गेहु के बीज वित्रित करवाई है जिहां अमेथी में साथ इस्थानों पर राजेश मसाला किसानों तक इन बीजों को पहुंचा रही है और किसानों को ये बीज बाजार भाव से कम कीमत पर दिये जा रही है दरसल इस बीज से तयार फसल को किसान प्रती क्वेंटर बाजार भाव समयते सरकारी रेट से 200 रुपिये बोनस पर फसल बेच सकेंगे और अभी तक लगपक 50 तंद तक बीज बिक भीग चुका है तो राजेश मसाला की ये सरानीय पहल सामने आई है किसानों को शर्बती गेहुं का वीज बेचा जा रहा है वितृत किया जा रहा है बाटा जा रहा है वीज वितृन के लिए साथ पोइंट खोले गए हैं já बाजार से कम भाव में दरसल राजेश्मसाला ये बीज वितृत कर जिस वजह से किसानों को लाभ मिल सके जब यह जो है जब यह बहुत कर दो कि अधिक अधिक बाद कि सान ले जाकर बोएं बोएंगे तुसमें आज से तस पुंटन लगवद पाईदावार जू बताया गया है कहने बतला लिया जाएगा ओदिया जाएगा ओखे बाद बजार से दो सुपिया उनको बोनस मिलेगा उनको लाव कि सरकार की मंसा भी है और एक उद्यमी होने गनाते हमारा फर्ज भी है कि हम जहां रहते हों वहां रहने वाले किसानों का आए बढ़ाई जाए उनका जीवन अस्तर सुधरे इसी को दिश्गत रखते हुए मैं एक बराइट किसानों भरोसा दिया है कि आप जो गेहों पैदा करेंगे उस गेहों को हम बाजार भाव से 200 रूपया कुल ज्यादा भाव की देंगे किसानों को साथ पॉइंट बनाए गए हैं जहां से उनको बीज मिलेगा अब आप बताना चाहता हूं कि बाजार भाव से कम भाव में हम बीज भी दे रहे हैं अब उस पे साथ से आठ रूपय किलो का जो खर्चा आ रहा है वा मेरे प्रतिष्ठान द्वारा मेरी फर्म बारा उसको सेर किया जा रहा है जिससे किसानों को बीज कम दो